हेलो दोस्तों, Avi MaK Education में मैं अरविंद मकवाना आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे भारतीय संविधान के Most imp प्रश्न पार्ट फाइव। इससे पहले फोर पार्ट अपलोड हो चुके हैं, अगर यदि देखना बाकी हो तो देख लीजिएगा। लास्ट में आपकी टेस्ट भी ली जाएगी, तो इसी वीडियो में से वहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अच्छी तरह से वीडियो देखिए और लास्ट में टेस्ट देके आप अपना नॉलेज भी बढ़ा सकते हैं। इसका PDF कहाँ से मिलेगा वो भी मैं आपको बता दूंगा। चैनल सब्सक्राइब करना बाकी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले जितने भी वीडियो है आप तुरंत ही देख पाए, आपको वेट नहीं करना पड़े। सामूहिक रूप से मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी है? लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं मंत्रिपरिषद। संविधान का व्याख्याकार और संरक्षक कौन है? कई बार पूछा गया सवाल है। आंसर आएगा सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट। पंचायतों के निर्वाचन कितने समय में होते हैं? तो प्रत्येक पाँच वर्ष में होते हैं। कितने राज्यों में द्विसदनात्मक विधानमंडल है, उनके नाम क्या है? तो आंध्र प्रदेश, जम्मू कश्मीर, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक तथा उत्तर प्रदेश। तो छः में है। उसमें जम्मू कश्मीर जो राज्य था उसको केंद्र शासित प्रदेश कर दिया गया है और अब वहाँ पे विधान परिषद रहेगा या नहीं रहेगा वो आगे देखना होगा। राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों के निलंबन संबंधी प्रावधान किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो वो है जर्मनी के वाइमर संविधान से। नागरिकता प्राप्त करने व खोने के विषय में विस्तार से चर्चा कहाँ की गई है? 1955 के नागरिकता कानून में की गई है। राष्ट्रपति की मृत्यु के बाद उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का पद कब तक संभाल सकता है? अधिक से अधिक छः माह माह तक। तो छः महीने के अंदर उनका इलेक्शन करना पड़ता है और नया राष्ट्रपति आता है। संविधान में मंत्रिपरिषद के प्रधान के रूप में प्रधानमंत्री होने का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद चौहत्तर एक में है। पंचायतों को सुपुर्द विषयों की सूची संविधान की किस अनुसूची में है? ग्यारहवीं अनुसूची में है। उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में संकुचन या विस्तार करने का अधिकार किसके पास है? संसद के पास है।
राष्ट्रपति वित्त आयोग का गठन कितनी अवधि के पश्चात करते हैं? प्रत्येक दो वर्ष में करते हैं वित्त आयोग का गठन। कौन करते हैं? राष्ट्रपति करते हैं। संविधान के अनुच्छेद 263 के अंतर्गत अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना किसने की? राष्ट्रपति ने की। भारत में द्विसदन वाले कुल कितने राज्य हैं? तो पांच है, अगर जम्मू कश्मीर को मिलाया जाए तो छह होते हैं, तो उसका आगे देखेंगे। भारत के सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त कितने और अन्य न्यायाधीश होते हैं? तो अन्य न्यायाधीश तैंतीस होते हैं और एक मुख्य न्यायाधीश होता है। अभी जो है वो सर्वोच्च न्यायालय में चौंतीस जो न्यायाधीश है वो है, एक मुख्य है और तैंतीस अन्य है। अनुसूचित जाति के लिए लोकसभा में कुल कितने स्थान आरक्षित है? 79 आरक्षित है अनुसूचित जाति के लिए। लक्षद्वीप किस उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है? केरल उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है। कई बार पूछा गया सवाल है, याद रखिएगा। आम चुनावों में कोई प्रत्याशी कितने संसदीय स्थानों से चुनाव लड़ सकता है? अधिकतम दो से लड़ सकता है, ज्यादा से ज्यादा दो से लड़ सकता है। राष्ट्रपति व उपराष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी विवादों पर कौन निर्णय कर सकता है? उच्चतम न्यायालय निर्णय कर सकता है। संविधान की प्रस्तावना में प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य के स्थान पर संविधान संशोधन विधेयक उन्नीस सौ छियासठ द्वारा किस शब्द समूह को लाया गया है? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य, इसको लाया गया है। भारत के संविधान का निर्माण सभा द्वारा किया गया था जिसकी स्थापना हुई थी तो कैबिनेट मिशन प्लान द्वारा 1946 के अंतर्गत भारत का जो संविधान निर्माण सभा है उसकी स्थापना हुई थी। संविधान सभा का संवैधानिक परामर्शदाता कौन था? बी एन राव, बेनेगल नरसिंह राव पूरा नाम है। किस लेख यानी कि रीट में रीट का शाब्दिक अर्थ व्हाट इज योर अथॉरिटी है? तो वो है अधिकार पृच्छा, जिसे कहते हैं क्वो वारंटो। तो Bandharan में पांच तरह की रीट है, पांचों रीटों के बारे में बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो याद रखिएगा।
डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने किस मूल अधिकार को संविधान के हृदय तथा आत्मा की संज्ञा दी थी? संवैधानिक उपचारों के अधिकार, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। राष्ट्रपति बनने से पूर्व भारत रत्न अलंक-, अलंकरण से सम्मानित हुए, तो ऐसे व्यक्ति कौन है जो राष्ट्रपति बनने से पहले उनको भारत रत्न मिल चुका था? तो एक थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन तथा दूसरे थे डॉक्टर जाकिर हुसैन। मूल संविधान में अनुच्छेदों द्वारा अनुच्छेदों और अनुसूचियों की संख्या कितनी थी? तो जो बन के तैयार हुआ तब कितनी थी? 395 अनुच्छेद थे एवं 8 अनुसूचियां थी। तो अभी अनुसूचियां कितनी है? 12 है। तब कितनी थी? 8 थी। भारत का संविधान भारत को किस रूप में वर्णित करता है? राज्यों के संघ के रूप में वर्णित करता है। भारतीय संविधान का स्वरूप संघात्मक है अथवा एकात्मक? दोनों का समन्वय है, संघात्मक भी है और एकात्मक भी है। भाषा के आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन किया गया? आंध्र प्रदेश का गठन किया गया था। किस सूची के विषय केंद्र तथा राज्य दोनों के ही क्षेत्राधिकार में आते हैं? तो वो है समवर्ती सूची। नागरिकता के संबंध में संविधान के किस भाग में उल्लेख किया गया है? भाग 2 में उल्लेख किया गया है नागरिकता के संबंध में। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 कहाँ की संसद में पारित किया गया? तो ये ब्रिटिश संसद में पारित किया गया था। कैबिनेट मिशन के 3 सदस्य कौन-कौन थे? तो एक थे पैथिक लॉरेंस, दूसरे थे स्टेफोर्ड क्रिप्स और तीसरे थे एवी अलेक्जेंडर। महाधिवक्ता की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राज्यपाल के द्वारा की जाती है। अनुच्छेद 3 के अंतर्गत संसद को किसका अधिकार प्राप्त है? नए राज्यों के निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन किया जा सकता है। अनुच्छेद 3 के अंतर्गत कौन कर सकता है? संसद कर सकती है। मौलिक अधिकारों की रक्षा का उत्तरदायित्व किस पर सौंपा गया है? उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालयों पर सौंपा गया है। भारतीय विदेश सेवा किस सेवा के अंतर्गत आती है? केंद्रीय सेवा के अंतर्गत आती है। शिक्षा को किस सूची के अंतर्गत रखा गया है? समवर्ती सूची।
संसद के कितने सत्र होते हैं उनके नाम बताएं। तो तीन होते हैं, एक बजट सत्र, ग्रीष्मकालीन सत्र और शीतकालीन सत्र। संसद के दोनों सदनों में प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को क्या कहा जाता है? शून्यकाल कहा जाता है। प्रश्नकाल के बाद आता है शून्यकाल। अब आपकी टेस्ट टेस्ट जो है वो इसी वीडियो में से पूछी जाएगी, तो अच्छी तरह से टेस्ट दीजिएगा। उससे पहले अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने सभी दोस्तों को वीडियो शेयर कीजिए। चैनल सब्सक्राइब करना बाकी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको आगे भी ऐसे ही वीडियो मिलते रहेंगे। इस चैनल पर बहुत सारे वीडियो अवेलेबल है, आप चैनल के नाम पे क्लिक करके वीडियोज़ में जाके सारे वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो की PDF पाने के लिए डिस्क्रिप्शन में मेरी TELEGRAM चैनल की लिंक प्लस WhatsApp ग्रुप की लिंक दी हुई है। अगर वहां पे जुड़ जाते हैं तो वहां पे आपको daily newspaper, daily current affair, most IMP PDF और लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की अपडेट मिलती रहेगी। नीचे मेरा नंबर दिया हुआ है, उस पर ज्वाइन लिख के WhatsApp कर देंगे तो भी आपको इसका PDF मिल जाएगा। टेस्ट की बात करते हैं। प्रथम प्रश्न है, संविधान का व्याख्याकार और संरक्षक कौन है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में क्रमशः देना है। कई बार ये सवाल पूछा जा चुका है। मूल संविधान में अनुच्छेदों और अनुसूचियों की संख्या कितनी थी? भाषा के आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन किया गया? महाधिवक्ता की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? चारों क्वेश्चन के आंसर फटाफट दे दीजिए। आशा करते हैं आपको वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा और आने वाली एग्जाम के लिए आपको यूज़फुल भी बनेगा। मिलते हैं नए वीडियो में। Thanks for watching my video.